Hello everyone, welcome back to my channel. आप लोग तो स्मार्टफोन यूज कर रहे हो, लेकिन क्या आपके स्मार्टफोन में अच्छा खासा refresh rate दिया गया है?
नहीं।
मैं जानता था, इसलिए आप लोग परेशान हो।
बात तो सही है।
दोस्तों, स्मार्टफोन में अच्छा refresh rate होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इसकी वजह से स्मार्टफोन में डिस्प्ले अच्छी तरह से काम करता है। दोस्तों, आज के इस video me मैं आपको बताने वाला हूँ आखिर क्यों स्मार्टफोन के लिए डिस्प्ले का refresh rate अच्छा होना चाहिए। दोस्तों, अगर आपके स्मार्टफोन का refresh rate अच्छा होता है तो आपके गेम खेलने के दौरान बहुत आसानी होती है, क्योंकि इससे स्क्रीन काफ़ी आराम से चलती है और आपको गेम खेलने में मज़ा आता है। दोस्तों, अगर आपके स्मार्टफोन में अच्छा खासा refresh rate नहीं दिया गया है तो आप गेम खेलने के टाइम बार-बार आपके डिवाइस को टच करना पड़ता है, जिससे काफ़ी सारे लोग परेशान होते हैं। इसीलिए आपके स्मार्टफोन में अगर अच्छा खासा refresh rate दिया गया है तो आप आसानी से गेम खेल सकते हैं और सिंगल टच में ही आप गेम को कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके स्मार्टफोन का refresh rate अच्छा होता है तो आपके स्मार्टफोन हैंग नहीं करता है। दरअसल स्मार्टफोन हैंग करने की वजह से कई बार काफ़ी समय बर्बाद हो जाता है। अगर कोई भी आप काम कर रहे हो स्मार्टफोन में, आपके स्मार्टफोन हैंग हो रहा है तो आपको काफ़ी दिक्कत होती है उसी काम को करने में। इसीलिए आपके स्मार्टफोन में refresh rate अच्छा होना चाहिए, जिससे आप कोई भी काम को स्मार्टफोन में आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों, refresh rate के कारण आपके स्मार्टफोन में हीटिंग प्रॉब्लम भी दिखाई देती है, क्योंकि अगर आप कोई भी काम को करने के लिए बार-बार डिस्प्ले को टच करते हो तो इससे डिस्प्ले पर असर पड़ता है, जिससे आपका डिस्प्ले हीट हो जाता है। ऐसे में अगर आपके स्मार्टफोन में अच्छा खासा refresh rate दिया गया है तो आपके स्मार्टफोन को बार-बार टच नहीं करना पड़ता है, सिंगल टच में आपके स्मार्टफोन आसानी से चल जाता है। इसलिए अगर आपके स्मार्टफोन में अच्छा खासा refresh rate दिया गया है तो आपके स्मार्टफोन हीटिंग प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकता है। दोस्तों, एंड में सिंपल भाषा में कहे तो आपके स्मार्टफोन को स्मूथली चलाने के लिए आपके स्मार्टफोन में बेहतरीन refresh rate होना चाहिए। दोस्तों, आप लोग स्मार्टफोन खरीदते समय बैटरी, चार्जिंग स्पीड एंड इसके साथ ही आपको refresh rate पर ध्यान देना होगा, जिससे आप एक अच्छा सा स्मार्टफोन खरीद सकते हैं। दोस्तों, I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आगे से आपको इसी तरीके से वीडियो मिलता रहेगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में एक शानदार टॉपिक के साथ।